दशकों से कालिफोर्निया के समदायों के माधिम से गोल्डन स्टेट के लनामक एक मुखटा बंदूग धारक ने आतंक के अभियान में दर्जनों महिलाओं से बलातकार किया जिसमें 12 लोग मारे गए 1970 के दशक के मध्य और 1970 के दशक के दोरान अपराधों की स्ट्रिंग बाद में रुख गई लेकिन छदम हत्यारा साल के लिए एक रहस्य बना रहा क्यूंकि पुलिस ने सुराग की खोज की थी पुलिस ने बताया कि ट्रेल ने अधिकारियों को जाच के साक्षे के लिए अपने डीने से मेल खाने के बाद मांगलवार की शाम को सेक्रामेंटो उटनगर में गिरफतार कर लिया गया था जो कि यूसुफ ट्रेम्स डीन जेलो 72 वर्षिय अधिकारियों को ले जाया गया था पुलिस ने बताया कि संदिग धने 12 लोगों की हत्या कर दी और कालिफॉर्णिया में 10 काउंटी में कम से कम 50 बलातकार किये अधिकारियों ने बताया कि कुछ कथे तप राधोने ओबन कैलिफॉर्णिया में एक पुलिस अधिकारी के रूप में अपने समय के साथ ओवरलैप किया 1973 से वह एक सिटर और रॉबन में एक पुलिस अधिकारी थे सेक्रामिंटो काउंटी शेरिफ स्कॉट जोन्स ने कहा कि उन्हें 6 साल बाद कुट्टे के प्रतिरोधी और एक दवार की दुकान से हथोड़ा की दुकान बनाने के लिए निकाल दिया गया था जो उन्स ने कहा संभवतह वह शांतिय अप्राध के रूप में कारियरत समय के दौरान उन्हें प्राधों को कर रहा था और स्पाश्ट्रूप से हम इस बात पर ध्यान देंगे कि यह वास्तव में नौकरी पर था या नहीं एक सेटर पुलिस प्रमुक जौन हॉल ने कहा कि इस हफ़ते की गिरफतारी बिल्कुल चौक आने वाली थी उन्होंने कहा कोई ऐसे गंभीर अप्राध कर सकता है और किसी को विश्वास की स्थेती में ढूनने से धोका दे सकता है कि वह बिल्कुल अविश्वजनिय है डे एंजेलों को एक नौ साथ आठ में केटी और ब्रारन मगगीर की हत्या में पुन्जी हत्या के आरोपों का सामना करना पड़ाक उन्हें से क्रामेंटों में जमानत के बिना रखा जा रहा है और उन्हें शुक्रवार को दस्तखत किया जाएगा दस्तावेजों और अधिकारियों के मताबक Orange or Ventura काउंटी के अधिकारियों ने भी उन्हें अन्या हत्याओं में आरोप लगाया है D.N. Jail के पडोसियों ने कहा कि उन्होंने सोचा था कि वह थोड़ा अजीब था पडोसियों ने कहा कि वह खुद को रखता था और कभी कभी उन लोगों पर चिल लाता था जो अपनी बाढ़ के बहुत करीब थे या अपने अगास को बहुत जल्दी उड़ाते थे लेकिन उनके पास यह सोचने का कोई कारण नहीं था कि वह हमलों में संदिग्दे थे केविन तापिया ने कहा कि वह 20 साल तक संदिग्द्र के पास रहता है हाल के वशु में उन्होंने कहा डियांजिलो एक रखलूस बन गया था तापिया ने एचलन से कहा वह एक अत्यधिक डरावनी व्यक्ति की तरह नहीं है लेकिन वह निश्चत रूप से आप जानते हैं खुद को रखाया गया था रोर की तरह थोड़ा अलग था मेरी बेहन ने मुझे याद दिलाया कि जब हम बच्चे थे और हम बार से चले गए तो वह हमें चलाएगा क्यूंकि उसने सोचा था कि हम उसके यार्ड में देख रहे थे लेकिन अधिकांच भाग के लिए पिछले दशक में वह खुद को रखा गया जैन कार्सन सेंडल साइट्रूस हाइट्स में रहते थे जहां डी एन जेलों को गिरफतार किया गया था जब एक मुख़टा आदमी उसके घर में तूट गया था और उसके बेटे के साथ उसे बांध लिया था उस आदमी ने उसके साथ बलातकार किया उन्होंने कहा जब मैं उन सभी जिन्दगियों के बारे में सोचता हूँ जिने उन्होंने नश्ट कर दिया और उन सबी लोगों ने जो इन वर्षों से प्रभाविट किया है मैं गुसे में मदद नहीं कर सकता मैं उसे पंच करना चाहता हूँ 18 जून 1976 को कार्सन सेंडलर गोल्डन स्टेट के लगे रिकॉर्ड किये गए बलातकार पीडितों में से पहला बन गया उस पहले बलातकार ने उस आदमी के लिए शिकार की शुरुवात की जो अधिकारियों का कहना है कि अगले दशक में कालिफोनिया में हमला करने और कालिफोनिया में अधिक लोगों को मार डालना था पडोसी तापिया के मुताबिक डी एंजेलों में कम से कम तीन बेटियां थी जहां तक मुझे पता था उसकी बेटियां बड़े हो गई और बाहर चली गई दूसरे दिन हम पिछवाने में खेल रहे थे मैंने उसे एक जवान औरत से बात सुनी और किसी ने मुझे आज अपनी बेटी से कहा और मुझे लगता है कि पोती उसके साथ चली गई हाल ही में उन्होंने कहा एक नौ साथ छे से एक नौ आठ छे तक अपराधों ने पूरे राजे में भै डाला हमलावर को पूरवी क्षेत्र रेपेस्ट और मूल नाइट स्टेकर भी उपनाम दिया गया था हाला कि अधिकारी यह नहीं कहेंगे कि उन्हें डी एन जेलों के डीने की तलाश करने के लिए क्या प्रेरित किया गया उन्होंने कहा कि उनका नाम पिछले हफ़ते अपराधों के सिलसिले में उभरा है जासूसों ने जांज से साक्षे के लिए अपने खर से एक त्याग डिये ने नमूना मैच किया वह बहुत दूर रहते थे जहां से कुछ अपराध हुए थे गोल्डन स्टेट के लागे पहले रिकॉर्ड किये गए हमलों के बाद से 40 साल से अधिक समय हो गया है जो से क्रामेंटों के आसपास और आसपास शुरू हुआ था इस मामले में कोई संदेह नहीं पकड़ाया गया था या यहां तक की पहचाना गया था पुलिस के नजदीक से एक स्कैच के साथ उसके दिखने के बारे में केवल मामुली जानकारी थी हाल के वर्षों में मामले में नई रुची थी इस साल एचलन की एक किताब और एक श्रिंखला इस पर अधिक प्रकाश डालने की उमीद में आए जब से क्रामेंटो क्षेत्री और बलातकार की पहली बार रुपोट की जा रही थी तो यह हमेशा वाँन महिलाओं द्वारा होती थी जो अकेले या अपने बच्चों के साथ थे लेकिन एक 977 तक पीड़तों की सूची अपने घरों में जोडों तक फैली थी पुलिस का मानना है कि पूर्वी क्षेत्र रैपिस ने फरवरी एक 9-78 में से क्रामेंटो के बाहर कालिफॉनिया के रांची कॉड़ोवा में घर में तोड़ने से पहले उन्हें अपने कुट्टे के साथ चलने के बाद एक जोड़े को मार डाला था वे उनकी पहली ग्यात हॉमिसाइज थे दो महीने बाद एक हमलावर ने सांता बाबरा काउंटी कालिफॉनिया को आतंकित करना शुरू किया से क्रामेंटो के 300 मील दक्षिन से अधिक उस समय पुलिस को इसका एहसास नहीं हुआ लेकिन हमलावर के अपराद से क्रामेंटो के पूर्वी क्षेत्र रेपेस्ट के समान पैटन के अनुरूप हैं उन्होंने दिसंबर एक नौ साथ नौ सेकेंड माई एक नौ आठ छे तक दक्षिनी कालिफॉनिया में महिलाओं जोडों पे हमला किया और मूल नायच स्टेक के रूप में जाना जाने लगा उन्होंने फिंगर प्रिंट नहीं छोड़े